हेलो दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी खबर सामने निकल कर आई है। खबर यह है कि Britain ने cheen के खिलाफ अपना नौसेना bheja है और नौसेना के साथ Britain ने पूरा jangi beda, जिसमें सिर्फ एक दो जहाज नहीं बल्कि पूरा एक बैटल ग्रुप bheja है, और यह Britain का jangi beda बिल्कुल फॉरवर्ड लोकेशन पर bheja जाएगा दक्षिणी cheen सागर में। आखिर इसमें Britain ने cheen के पास अपना jangi beda क्यों bheja और इसके मायने क्या है और भारत को इससे क्या फायदा या नुकसान हो सकता है, आइए जानते हैं। शायद आपको पता हो, इसी साल मार्च के महीने में जब खबर गर्म थी कि हांगकांग पर cheen का कोई बड़ा फैसला आ सकता है। आपको जानकारी के लिए बता दूं कि उन्नीस तक हांगकांग ब्रिटिश का हिस्सा हुआ करता था और फिर बाद में ब्रिटिश सरकार ने इसे cheen को इस शर्त पर सौंपा कि 1945 तक हांगकांग के स्टेटस को चेंज नहीं किया जाएगा और हांगकांग स्वतंत्र बना रहेगा। लेकिन जब यह खबर दुनिया में आई कि हांगकांग का स्टेटस को cheen चेंज करने वाला है, इसको देखते हुए Britain ने अपना advanced aircraft carrier H M S Queen Elizabeth bheja patrolling पर दक्षिणी cheen सागर में। लेकिन इसके बाद cheen ने इस पर कड़ा ऐतराज किया, जिसके दबाव में Britain ने आकर के अपना एयरक्राफ्ट कैरियर एलिजाबेथ क्वीन को वापस बुला लिया। और फिर cheen ने Britain की नौसेना को हटते ही दुनिया भर के विरोध को दरकिनार करते हुए हांगकांग का स्टेटस को खत्म किया और ठीक इसके बाद दुनिया भर में कोरोना वायरस का प्रकोप फैला, जिससे दुनिया का ध्यान हट गया। लेकिन हाल ही के दिनों में जब cheen और भारत के बीच टेंशन बढ़ा, तो जिस तरह से भारत ने cheen को मुंहतोड़ जवाब दिया है और लगभग पंद्रह दिन के अंदर भारतीय सेना ने cheen के ऊपर बढ़त हासिल करते हुए बॉर्डर पर कई ऊंची चोटियों को अपने कब्जे में ले लिया है, जिसे देखते हुए दुनिया को लगा कि cheen को चुनौती दी जा सकती है। Britain में कोरोना की स्थिति नॉर्मल हुई है, साथ ही साथ वहां की जनता को दबाव को देखते हुए और भारत के साहस को देखकर Britain में फिर से एक बार हौसला जागा है और Britain को लगा कि cheen को चुनौती दी जा सकती है। सो Britain ने फिर से अपना aircraft carrier H M S Queen Elizabeth को अपने jangi bede के साथ bheja है, जिस पर दुनिया की बेहतरीन fighter jet plane F thirty five तैनात है और यह फिफ्थ जनरेशन फाइटर प्लेन है जो अपने स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के कारण रडार की पकड़ में आसानी से नहीं आता। अब इसका असर यह होगा कि cheen के खिलाफ दक्षिणी cheen सागर में पहले से ही भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान की नौसेना खड़ी है। Britain के आने से इनमें और मजबूती मिलेगी और फिर इतनी सारे देश की नौसेना को एक साथ होने के बाद दक्षिणी cheen सागर में cheen की स्थिति चूहेदानी में फंसे चूहे की तरह हो जाएगी।